कला संस्कृती और सुन्दर्ता के लिए मेरी खोज ने मुझे पहुचाया गुजरात के कच्छ के रंगीन गाओं तक यहां मैंने कला के एक अदभुत और असाधारन रूप की खोज की जब मैंने पहले देखा तो मुझे यह कला एक कड़ाई के रूप में लगी लेकिन जैसे ही पहुचे सुमेर गफूर खत्री के घर में तो आप पाएंगे रंगो की स्मृद्धी को रोगन कला के रूप में दोस्तों पहले हम आपको बता दें कि सुमेर गफूर खत्री है कौन और आज हम इनके बारे में आपको यूँ बता रहे हैं पहले वेल्कम बैक तो माई चैनल आर्ट फेक्ट्री पीडियर तो फ्रेंड्स हम बात कर रहे थे सुमेर गफूर खत्री की ये हैं अब्दुल गफूर खत्री की अतिजे यानि कि अब्दुल गफूर खत्री इनके चाचा है और आज हम इनके बारे में बात क्यों कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि ये वो अंतिम पीड़ी है जो रोगन कला को बचाए हुए है ये है कच्छ जिले के उजरात में रहने वाले एक रोगन कला कार इन्हें 2019 में पदमश्री पुरुसकार और 1997 में राश्रिय पुरुसकार रप्त हुआ और 1988 में इन्हें राज्य पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया दोस्तों इनका जन्म हुआ पच्छ के निरोना गाओं में और यहां रहने वाले जो रोगन अंतिम रोगन परिवार था उस घर में इनका जन्म हुआ और ये परिवार तो हमने आपको बताया ही है कि रोगन कला कारों का अंतिम परिवार था और ये देखिए ये हैं सुमेर गफोर खत्री सन 2004 में भारतिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जो अमेरिका गए थे ना जब तो वाइट हाउस का उन्होंनी दोरा किया उस दोरान राष्ट्रपती ओबामा को दिया जीवन के प्रक्ष यानी लाइफ ट्री सहित दोर रोगन पेंटिंग्स जिनहें अब्दुल गफार खत्री ने चित्रित किया था दोस्तों कितनी बड़ी बात है न ये इनके लिए और हो भी क्यों न इतनी मेहनत करते हैं हम आगे अभी आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से ये काम किया जाता है और किस तरह से ये कितनी मुश्किलों के बात तयार होता है अब बात करते हैं रोगनकला के बारे में ये वास्तव में फारस की भूमी से आती है और अब केवल खत्री परिवार ही अकेले इस काम को जो है वो करता है और ये हैं भुज गुजरात से 20 किलोमीटर डूर निरोना के एक छोटे से गाउं में रहते हैं रोगनकला को कच्छी की शित्रिये जन जातियों के दुलहनों के कपड़ों को सजाने के लिए हाथ की कढ़ाई के जो है न सबस्टीचूट सस्ती सबस्टीचूट और तीज विकल्प के रूप में विक्सित किया गया था खागरा से लेकर में शाल ओढ़नी तकिये के कवर से लेकर बैट स्प्रेड बैग पर्सिज कुशन कवर्स परदे सब कुछ इस कला से किया जाता है इस कला में लोग कला रूप फार्सी बास्तु कला और रेखिये कढ़ाई पैटरन का समयोचन शामिल है दोस्तों यह जो कला है ना यह तीन चर्णों में की जाती है और बहुत ही खुबसुरत जो है ना यह कला है दोस्तों पहले चरण में जो है ना रंगों की बुनियादी तयार की जाती है यानि रंग किस तरह से तयार किये जाते हैं उन्हें किस तरह से लॉंग लास्टिक बनाया जाता है ये सब इसका फॉस्ट स्टेज होता है हम आपको ये सब बाते बताएंगे लेकिन उसे पहले आप ये जान ले कि जो रोगन कला है ना दोस्तों ये जब हमारा कोरोना काला आया था उस समय पर ऑनलाइन होने व्यापार करके इसको थोड़ा सा मलती हुई इस कला को सांसे दी है इसे जन जग तक चाहने की कोशिश भी क दोस्तों हम बात कर रहे थी रोगन कला के तीन चरनों की तो पहला चरन होता है रंग यानि की बुन्यादी तैयारी दोस्तों इस पहली चरन में अरंडी के तेल को एक खुधानक तक गरम किया जाता है ताकि ये एक गाढ़ा चिपचिपा गुदा बन जाए इसमें उच्चि और इस प्रकार हमें लाल, पीले, सफीद, हरे, नीले सब रंग मिलते हैं और ये जो रंग है ना दोस्तों ये लोग बिल्कुल जो है ना हमारे प्रकरतीक रंग उनका इस्तिमाल करते हैं और इन रंगों को जो है ना लंबे टाइंग तक बनाए रखने के लिए ये पानी के साथ इसको जो है नसमा रखते हैं या कि आप देख रहे हैं पिक्चर में पानी के अंदर ये जो रंग है ये रखा जाता है। और ये प्रक्रिया है न तो तीन दिनों तक चलती है तीन दिन तक ये कलर बनते हैं और ये कलर्स बनाने के लिए न इन्हें गहरे जंगलों में जाना पड़ता है क्योंकि जब ये कलर बनते हैं तो बहुत ही ज्यादा तेज गंध छोड़ते हैं तो दोस्तों देखे कलर बनाना इतना मुश्किल है तो इसका काम करना कितना मुश्किल होगा हम सबको चाहिए कि हम इस जो है ना आर्ट को किसी भी तरह से ट्राइ करें इसको देखें समझे सीखें अपने बच्चों को बताएं आने वाली पीड़ी को समझाएं तो अब बात करते हैं हमारे दूसरे चरण के तो दोस्तों दूसरे चरण में काम किस तरह से होता है अब आपको ये बता रहे हैं ध्यान से सुनिएगा जो सुमेर भाई है ना अबदुल गफोर भाई के पतिजे जमीन पर बैठते हैं खाली कपड़े को अपनी जांगों पर र देखते हैं और उसके बाद उस कपड़े को अपनी जीन्स पर पिन अप करते हैं ताकि ये कपड़ा है न ये बराबर रहे बिल्कुल भी हल ना पाए तो दोस्तों देखिए ना ही कोई फ्रेम है ना ही कोई अड़ा है लेकिन फिर भी इस काम की उप्सूरती देखिए और कि अपनी महनत के साथ ये काम किया जाता होगा आप इस चीज को सोच सकते हैं समझ सकते हैं तो आप बात करते हैं हम तीसरे और अंतिन चरण की जो समसे ज्यादा इंपॉर्टन है और समसे ज्यादा टाइम कंजूमिंग भी ये ही चरण है दोस्तों पेंटिंग की प्रक्रिया अब शुरू होती है अब सुमेर भाई यानि अबदुल भाई जो है ना ये दोनों धातू के एक स्टाइलिस्ट की मदद से जो आप देख रहे हैं हमारी इक स्पिक्चर में ये एक धातू के स्टाइलिस्ट की मदद सी जो रंगीन लुगदी नुमा जो कलर है ना उसको हथेली पर स्टाइलिस्ट से मसलते हैं हिलाते हैं जब तक वो रंग एक धागे नुमा ना हो जाए एक धागे की तरह स्थिरता तक फैलाया ना जाए यानि कि जब कपड़े पर डिजाइन करने शुरू करते हैं ना उससे पहले भी कम से कम एक घंटा उस कलर को मिक्स करने मे लग जाता है हाथ ओपर तो फिर इसके बाद जो है ना कपड़े पर डिजाइन करने के लिए जब हम इस काम को करते हैं तो ये जो वर्क है ना ये जो आर्ट है इसको ट्रेस नहीं किया जाता दोस्तों जाहिर तोर पर कपड़े पर कोई भी tracing नहीं होती तो जो design है न वो सब free hand किया जाता है ये जो painting है ये free hand जटल painting अनुभव के साथ सतीकता और सहजता का नतीजा होता है कुछ design में same pattern होती है दोस्तों और कुछ में अलग-अलग होती है यानि की जन में same pattern होती हैं, उस को यानि उस कपड़े को center से fold करके उसको दरपन्नुमा यानि की mirror image की तरह से वो show होता है. जिस तरह से इस design में आपड़ से इस दिजाइन अगर हम center से fold कर देंगे, तो दूसरी side भी वही design आ जायेगा. तो कुछ जो डिजाइन है न वो इस तरह से बनते हैं और last but not the list अंत में जो कपड़े को कम से कम दो दिनों के लिए रूप में सूखने के लिए रखा जाता है तो दोश्णों ये देखे कि एक-एक डिजाइन को बनाने के लिए महीनों की महनत लगी है महीनों सबर रखा जाता है महनत की जाती है तब जाके ये डिजाइन हमारे सामने आता है हम भी कोशिश करेंगे हम ये colors तो नहीं बना सकते लेकिन फिर भी किसी न किसी तरीके से मैं आपको ये करके दिखाने की कोशिश करूगी किस तरह से हम ये जो है न वर्थ कर सकते हैं भले ही ये कला अब अपने अंतिम चरण भी हो दोस्तों लेकिन इस कला को भीवित रखने के लिए सारा समर्पन, सारा श्रे, सारा प्रयास, निश्चित रूप से जो है न अब तुम का फूर खत्री हो और उनके परिवार को जाता है एक पूरा परिवार मिलकर एक काम कर रहा है पूरे भारत वर्ष में एक लौता ये परिवार है जो ये काम कर रहा है और कितनी सफाई से जो है न ये काम किया भी जाता है हम लोग तो सोच भी नहीं सकते जब हम इसको करने के लिए बनाने के लिए सोचे तो नहीं हम इस तरह से colors बना सकते हैं प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत होगी और प्रॉपर जो है न इसके लिए mindset की जरूरत होगी कि हाँ हम इभी try करना है तो हम इस तरह से color तो नहीं बना सकते दोस्तों लेकिन मैं फिर भी आपको कोशिश करूँगी कि इसका एक जो है न छोटा सा नमूना किसी भी तरह से मैं आपको सिखा सकते हूँ तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है न तो like जरूर कीजेगा बहुत महनत करके ढूंड कर लेकर आती हूँ मैं इस तरह के arts आप सभी के लिए और बहुत ही ज्यादा सोच सोच कर लुप्त होती जो हमारी कलाए है उनकों मैं आप सब के सामने रखती हू तो इन कलाओं को लुप्त होने से आपको भी तो बचाना है आप लोग भी कोशिश कीजिए मैं भी कोशिश कर रही हूँ हमारे भारत वर्ष की कलाओं को दुनिया के सामने लाना है और हमें इनको सहेज कर धरोहर के रूप में भी रखना है दोस्तों इस वीडियो के से ज्याधा शेयर कीजिए ताकि ये जो नॉलिजे और ये सब तक पहुंचे और इस कला के बारे मैं सब जान पाएं, तो ये देखे किस तरह से ये काम हो रहा है, इस तरह से धागे नुओं बनता है, और कितनी सटीकता के साथ ये काम होता होगा दूस्तों तो हम इसके बारे में और भी बाते करेंगे जब हम इस टॉपिक पर एक वीडियो और बनाएंगे चैनल पर अगर नए है न दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जादा से जादा शेयर कीजिएगा बैल आइकन को तो प्रेस करके रखी लीजिए और अब ये देखिए 100 साल पुराना ये ब्राइडल घागरा है जो इस कला से बना हुआ है इसको देखिए और बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स का मुझे रहेगा इंतजार हमेशा की तरह फिर मिलेंगे फिर करेंगे बाते दो चार बहुत सारी आर्ट्स के साथ बहुत सारे क्राप्स के साथ बहुत सारे फन के साथ आर्ट फेक्ट्री पीडि पर आप और मैं मिलकर बनाएंगे एक कला कसंसार थैंक्स पूर वाचिंग आर्ट फेक्री पीडि